नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से Competition Community में। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि इक्कीस फरवरी दो हज़ार बीस से हमारा C G P S C mains programme शुरू हो चुका है। इक्कीस और बाईस फरवरी का जो टॉपिक डिस्कशन कम्युनिटी पर क्रिएट होना था वो क्रिएट हो चुका है। बहुत सारे लोगों ने वहां पर बहुत अच्छा आंसर राइटिंग प्रैक्टिस किया है। आप लोगों को शेड्यूल भी बताया गया, टेलीग्राम चैनल पे भी शेड्यूल अवेलेबल करवाया गया और वेबसाइट पे भी शेड्यूल अवेलेबल है। आप लोगों को पंद्रह दिनों का वहां पर शेड्यूल अवेलेबल करवाया गया है, उसी शेड्यूल के हिसाब से आप तैयारी करते चलें। आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, क्योंकि आप लोगों के सामने ये बहुत बड़ी समस्या है कि डिस्कशन कम्युनिटी से कैसे जुड़े। बहुत सारे लोगों को नहीं पता है और बहुत सारे लोगों के कमेंट इस प्रकार से भी थे कि जो शेड्यूल आप लोगों को दिया गया है उसको समझने में तकलीफ़ हो रही है, यानी कि परेशानी हो रही है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, बहुत आसान भाषा में बताऊंगा, बहुत सिंपल प्रोसेस है, बहुत यूज़र फ्रेंडली है, एकदम आसान भाषा में बताऊंगा कि आप डिस्कशन कम्युनिटी से कैसे जुड़ सकते हैं, कैसे उत्तर लेखन का अभ्यास कर सकते हैं और कैसे दूसरों द्वारा लिखे गए उत्तर लेखन का अवलोकन कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप एकदम सिंपल प्रोसेस में बताऊंगा। आप लोगों को शेड्यूल को भी समझाऊंगा कि किस तरह से आपका शेड्यूल है और किस तरह से आप शेड्यूल के हिसाब से अपना प्रिपरेशन स्टार्ट रखेंगे। डिस्कशन कम्युनिटी के बाद उसका एनालिसिस वीडियो आपको यूट्यूब पर किस तरह से मिलेगा वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा, एकदम प्यार से बताऊंगा, बहुत सिंपल प्रोसेस से बताऊंगा। ध्यान रखिएगा, इसके बाद आपको किसी तरह से कोई परेशानी नहीं होगी, मैं ऐसा उम्मीद करता हूं। आप लोग अपना ईमानदारी से मेहनत से काम करते चलिएगा। जो भी तकलीफ़ें आएंगी उसके लिए हम लोग यहाँ अवेलेबल हैं, आप फ़ोन करिए, जो करना है करिए, लेकिन इस वीडियो को एकदम आप लोग बहुत ध्यान से सुनोगे। एकदम सिंपल प्रोसेस में एक एक स्टेप करके मैं बहुत आसानी से आप लोगों को समझाने की कोशिश करता हूँ। तो चलिए आइए यहाँ पर हम लोग समझने की कोशिश करते हैं।
चलिए यहाँ पर मैं आपको हर एक छोटी छोटी सी बात बताने वाला हूँ कि कैसे आप डिस्कशन कम्युनिटी से जुड़ सकते हैं या फिर किस तरह से आप उत्तर लेखन का अभ्यास कर सकते हैं। अगर आपके पास में डेस्कटॉप या लैपटॉप हो या फिर फ़ोन हो तो आप किसी भी ब्राउज़र से आप यहाँ पर गूगल ओपन कर लें। जैसे ही आप गूगल ओपन करोगे तो यहाँ गूगल में आप competition community सर्च कीजिएगा, ठीक है। जैसे ही Competition Community सर्च करोगे तो इस तरह से आएगा। तो ऊपर में Competition Community की वेबसाइट पर विजिट कीजिएगा। वेबसाइट पर जैसे ही विजिट करोगे तो इस तरह से हमारी वेबसाइट का जो पेज है वो ओपन हो जाएगा। अब यहाँ आपको करना ये है कि अगर आप हमारी वेबसाइट के पहले से यूज़र हैं तो आप यहाँ से लॉगिन कर लीजिए यूज़र नेम और पासवर्ड से। अगर पासवर्ड भूल चुके हो तो आप यहाँ से पासवर्ड फॉरवर्ड भी कर सकते हो।
अगर आप नए यूज़र हैं, हमारे वेबसाइट पर अभी तक विजिट नहीं किया है, तो आप यहाँ सबसे पहले रजिस्टर पर क्लिक करके यहाँ पर बेसिक इन्फॉर्मेशन फिल करके सारी चीज़ों को यहाँ पर फिल कर दीजिएगा और आप यहाँ पर रजिस्टर हो जाओगे। उसके बाद फिर हम आ जाते हैं लॉगिन पे, तो आप अपना यूज़र नेम जो भी है यहाँ पर डालिएगा। उसके बाद पासवर्ड, पासवर्ड डालने के बाद आप यहाँ पर लॉगिन कीजिएगा। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आपको जो वेबसाइट के ऊपर पेज दिख रहा है, यहाँ पर देखिए ये कम्युनिटीज़ है। कम्युनिटीज़ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको तीन चीज़ें दिख रही है। एक तो क्वेश्चन कम्युनिटी है, दूसरा डिस्कशन कम्युनिटी है और तीसरा test series कम्युनिटी है। एक ऑप्शन यहाँ पर आपके पास ये है डायरेक्ट डिस्कशन कम्युनिटी में जाने का, दूसरा ऑप्शन आपको यहाँ पर ये दिख रहा है डिस्कशन विचार, आप यहाँ से भी जा सकते हैं। तो मैं यहीं से डिस्कशन कम्युनिटी पर विजिट करता हूँ। एकदम सिंपल प्रोसेस में बता रहा हूँ, आप लोग ध्यान से सुनिएगा, बहुत ईजी प्रोसेस है। आपको यहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई परेशानी नहीं होगा, बस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। डिस्कशन कम्युनिटी पर जैसे ही क्लिक करोगे, यहाँ पर डिस्कशन कम्युनिटी का इस तरह से पेज ओपन होगा। पेज पे ये सारी चीज़ें आपको दिख रही है। CGPSC मेंस प्रोग्राम जो कि इक्कीस फरवरी से चलकर इकतीस मई दो हज़ार बीस तक चलेगा, लगभग ये सत्तर दिनों का प्रोग्राम है। अब यहाँ पर आपको नीचे में ये तीन ऑप्शन दिख रहा है, एक CGPSC मेंस प्रोग्राम और CGPSC mains answer sheet format, और पंद्रह दिनों का आपको पंद्रह से अट्ठारह दिनों का शेड्यूल दिया गया है ताकि आप पहले से प्रिपेयर रहें कि कौन से दिन कौन सा टॉपिक डिस्कस होना है और आप उस टॉपिक को उससे पहले पढ़कर वहाँ पर तैयार रह सकें। ये हमारे फैकल्टीज़ मेंबर की टीम है जिनके साथ में आपने FTR भी पढ़ा है, तो सारे सब्जेक्ट जो आपके सातों पेपर हैं वो इन्हीं लोगों के साथ में आपको पढ़ने को मिलेगा। CGPSC मेंस प्रोग्राम में आप कैसे आंसर राइटिंग का अभ्यास कर सकते हो उस पर आऊँगा, लेकिन सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको आंसर शीट का फॉर्मेट दिखा देता हूँ किस तरह से है। आप इसको यहाँ पर डाउनलोड कीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद इस पीडीएफ का आप लोग प्रिंट ले लीजिएगा। ये फॉर्मेट है CGPSC का, किस तरह से CGPSC स्पेस देता है आपको दो नंबर के उत्तर लिखने के लिए। तो बेहतर होगा कि अगर आप उत्तर लिखन अभ्यास कर रहे हो तो आप इस आंसर शीट को प्रिंट ले लें और इसी पर अभ्यास करें। कैसे आपको प्रिंट लेने के बाद इस पर लिखने के बाद अपलोड करना है, फ़ोटो खींच कर करना है, पीडीएफ में करना है, वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। दो नंबर के प्रश्नों को भी दिया हुआ है कि कितना स्पेस होना चाहिए, चार नंबर, आठ नंबर, इस तरह से सारी चीज़ें यहाँ पर आपको दिया हुआ है। तो आप लोग इसे डाउनलोड करके प्रिंट लेकर ज़रूर अपने पास रखें और इसी पे अभ्यास कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर शेड्यूल भी थोड़ा सा समझाना पड़ेगा आप लोगों को, क्योंकि बहुत लोगों को कन्फ्यूज़न हो रहा है कि शेड्यूल किस प्रकार से है, समझ नहीं आ रहा है। तो इसको भी मैं यहाँ पर आपको एकदम इजी प्रोसेस में समझाऊंगा। ये आपको अट्ठारह दिन का शेड्यूल इसलिए दिया गया है ताकि आपको पता हो सके कि कौन से दिन डिस्कशन कम्युनिटी पे कौन सा टॉपिक क्रिएट हो रहा है, कौन से प्रश्नों का आपको अभ्यास करना है और इसके अलावा कौन से वीडियोस आपको कब मिलेंगे, इन सारी चीज़ों को इसमें दिया हुआ है। तो आप इसे डाउनलोड कर लीजिए और अपने पास रखिएगा और इसको ओपन कीजिएगा।
ये जैसे ही ओपन करोगे तो यहाँ पर ये पीडीएफ फॉर्मेट खुल गया। ऊपर में आप लोग देख रहे हो CGPSC mains programme. इसका नोट अगर आप लोग चाहो तो थोड़ा सा पढ़ लेना। और जैसे मैंने बताया कि इक्कीस फरवरी से इकतीस मई तक यह प्रोग्राम चलेगा। नोट पढ़ लीजिए, in this program two videos will be uploaded on YouTube every day, यानी कि आपको प्रत्येक दिन जो है दो वीडियो यूट्यूब पर मिलेगा। चौबीस तारीख से वीडियो शुरू हो जाएंगे और डेली दो वीडियो, चाहे वो संडे हो सैटरडे हो, आपको दो वीडियो मिलेंगे। बस हॉलीडे के अवसर पर दो दिन का छुट्टी है, इसके अलावा कहीं भी आपको कोई छुट्टी नहीं है। संडे यहाँ पर स्पेशल है, आप लोगों का इसे डिस्कस किया जाएगा संडे को। सेकेंड पॉइंट में पढ़िएगा, topic will be created on discussion community three days before video goes to YouTube. कहने का मतलब है कि जिस दिन यूट्यूब पर वीडियो अपलोड होगा उसके तीन दिन पहले वो टॉपिक डिस्कशन कम्युनिटी पर क्रिएट होगा। उस टॉपिक से रिलेटेड आपको कुछ प्रश्न डिस्कशन कम्युनिटी पर दिए जाएंगे। टॉपिक को आप घर में पढ़िएगा और उससे रिलेटेड जो प्रश्न दिए गए हैं उसका अभ्यास आप लोग करिएगा। अब यहाँ पर आ जाते हैं कि किस तरह से आपका शेड्यूल है। तो सबसे पहले ये देखिए, video on YouTube eight A M, जो आपको डेली दो वीडियो मिलने हैं, एक सुबह आठ बजे मिलेगा और दूसरा वीडियो आपको शाम को पाँच बजे मिलेगा। तो ये जो आपका शेड्यूल दिख रहा है ये सुबह आठ बजे वाले वीडियो के लिए है। तो सबसे पहला दिन यानी कि इक्कीस फरवरी को यहाँ पर सबसे पहले ऊपर में देख लीजिए शेड्यूल का, ये पेपर नंबर आपका दिया हुआ है, कौन से दिन कौन सा पेपर डिस्कस किया जाएगा, सब्जेक्ट इसके सामने दिया हुआ है और इस सब्जेक्ट का टॉपिक भी इसके सामने दिया हुआ है। यहाँ पर सारी चीज़ें देख लो, कौन से सब्जेक्ट को कौन से फैकल्टीज डील कर रहे हैं उनका भी नाम यहाँ पर सामने है। ये अब बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, topic create on discussion community, इसको ध्यान से समझिएगा। जैसे यहाँ पर पहला देखिए, paper three part two polity, topic है आपका संविधान का निर्माण, विशेषताएं एवं प्रस्तावना, जिसको डील कर रही है निखत मैम। ये टॉपिक आपका क्रिएट किया जाएगा इक्कीस फरवरी दो हज़ार बीस को। ध्यान रखिए, अगर इक्कीस फरवरी दो हज़ार बीस यहाँ पर डेट दिया गया है फ्राइडे, तो ये टॉपिक आपको शाम को पाँच बजे से पहले इक्कीस तारीख को डिस्कशन कम्युनिटी पर मिल जाएगा। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। जिस दिन टॉपिक क्रिएट होना है डिस्कशन कम्युनिटी पर, उसी दिन आपको शाम को पाँच बजे से पहले आपको टॉपिक वहाँ पर उपलब्ध हो जाएगा, तो आप वहाँ पर आंसर राइटिंग जाकर प्रैक्टिस कर सकते हो। इसी शेड्यूल के हिसाब से सारी चीज़ें आपको पढ़ना है, ध्यान रखिएगा। इसके बाद देखिए मौलिक अधिकार कर्तव्य नीति जो कि बाईस तारीख को क्रिएट हो रहा है। इसके बाद इकोनॉमिक्स में आ जाएंगे, राष्ट्रीय आय तेईस तारीख को क्रिएट हो रहा है, राष्ट्रीय आय भी तेईस तारीख चौबीस तारीख को क्रिएट हो रहा है। तो ये सारी चीज़ें आप लोग पहले से पढ़कर प्रिपेयर रहिएगा तो बहुत आसानी होगा, ठीक है। तो हम लोग बात कर रहे थे डिस्कशन कम्युनिटी पर इक्कीस तारीख को टॉपिक क्रिएट हुआ और जैसे मैंने बताया कि उसके तीन दिन के बाद आपको वीडियो एनालिसिस आपको दिया जाएगा तो यहाँ पर पहला वीडियो आपको मिलेगा चौबीस तारीख को सुबह आठ बजे। डिस्कशन कम्युनिटी पर कैसे टॉपिक क्रिएट किया गया है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, लेकिन पहले आप एक बार यहाँ पर शेड्यूल समझ लीजिए। उसके अलावा यहाँ पर देख लीजिए, सेकेंड डे में आपको paper three part two polity का ही मौलिक अधिकार, कर्तव्य एवं नीति निर्देशक तत्व टॉपिक है जिसको डील कर रही हैं निखत मैम। ये आपका टॉपिक क्रिएट होगा डिस्कशन कम्युनिटी पर बाईस फरवरी को, इसका वीडियो आपको मिलेगा पच्चीस फरवरी को। तो इस तरह से जो सुबह आठ बजे वाला वीडियो का शेड्यूल है और डिस्कशन कम्युनिटी का जो शेड्यूल है वो आप यहाँ पर इस प्रकार से देख सकते हैं। ये शेड्यूल आपका यहाँ पर दिया हुआ है आठ मार्च दो हज़ार बीस तक के लिए, ठीक है। इसके बाद जो शाम को पाँच बजे जो आपका वीडियो मिलने वाला है, जो कि इक्कीस फरवरी से आठ मार्च तक का शेड्यूल है, इसका किस प्रकार से होगा वो भी देख लीजिए। सेम चीज़ ऊपर पेपर नंबर यहाँ पर दिया हुआ है, सब्जेक्ट नेम दिया हुआ है, टॉपिक उस सब्जेक्ट का, फैकल्टी नेम कौन से फैकल्टी उस सब्जेक्ट को डील करने वाले हैं, topic create on discussion community, video uploaded on YouTube. तो जो शाम को पाँच बजे वाला वीडियो होगा, पहला वीडियो के लिए देखते हैं, आपका पेपर फाइव है, पार्ट थ्री है, यानी कि छत्तीसगढ़ का ज्योग्राफी, जिसका पहला टॉपिक है भूगर्भिक संरचना प्लस मिट्टी, सत्येंद्र सर इसको डील करेंगे। और इस टॉपिक का क्वेश्चन जो है डिस्कशन कम्युनिटी पर इक्कीस फरवरी को क्रिएट किया गया है। इक्कीस फरवरी को क्रिएट किया गया है, मतलब तीन दिन बाद आपको इसका वीडियो एनालिसिस मिलेगा। मंडे आपका फरवरी चौबीस, ये वीडियो आपको मिलेगा शाम को पाँच बजे। इसी तरह से second day, third day, fourth day सारी चीज़ों को आप लोग देख लेना। मेन आपको यहाँ पर कंफ्यूजन ये हो सकता है कि टॉपिक डिस्कशन कम्युनिटी पर कब क्रिएट हो रहा है, तो इस बात को ध्यान रखिएगा, यहीं से आपका उत्तर लेखन का अभ्यास होना है। और जब आप अभ्यास कर लोगे तो आपको यही वीडियो यूट्यूब पर मिलेगा तीन दिन के बाद। पहला वीडियो आपको चौबीस फरवरी दो हज़ार बीस को यूट्यूब पर मिलेगा और दूसरा वीडियो चौबीस फरवरी दो हज़ार बीस को ही आपको शाम को पाँच बजे मिलेगा। उसके बाद से डेली आपका दो वीडियो यूट्यूब पे आना शुरू हो जाएगा। कौन से पेपर कब डील होना है इस बात को इस शेड्यूल में ध्यान रखिएगा, कब डिस्कशन कम्युनिटी पर क्रिएट हो रहा है ये ध्यान रखिएगा, टॉपिक्स कौन कौन से हैं ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि प्रीलिम्स का तो है नहीं कि कहीं से भी वीडियो देख लिए आपको समझ आ जाएगा, मेंस का है, इसलिए टॉपिक आपको पहले से वहाँ पर पता होना चाहिए। अगर उस टॉपिक को आप पहले से पढ़ कर रखे हो तो ही आप यहाँ पर आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कर सकते हो, नहीं तो अगर आपको टॉपिक वो पता ही नहीं है, आपने पढ़ा ही नहीं है, तो आप आंसर राइटिंग कैसे प्रैक्टिस करोगे। तो इसीलिए टॉपिक को ध्यान रखिएगा, कम से कम एक सप्ताह का शेड्यूल आप तैयार करके रखिएगा। इसीलिए आपको यहाँ पर पंद्रह दिन का जो है शेड्यूल प्रोवाइड करवाया गया है। बहुत ही ध्यान से सुनिएगा जितनी चीज़ों को मैंने बताया, ये हमारी टीम से मैं पहले ही बता चुका हूँ। तो यहाँ पर किसी भी प्रकार का आप लोग गलती मत कीजिएगा, जितनी भी चीज़ें हैं बहुत सिंपल प्रोसेस है, शेड्यूल को बहुत ध्यान से रखिएगा। ये अपने पास एक प्रिंट आउट लेकर रख लीजिएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम आ जाते हैं, आपका फर्स्ट का अट्ठारह दिन का शेड्यूल बता दिया गया, C G P S C mains answer set का फॉर्मेट किस प्रकार से, दोनों चीज़ें यहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हो और ये सारी चीज़ें टेलीग्राम पे भी अवेलेबल करवा दिया गया है। ये सारे प्रोग्राम में टेलीग्राम एक बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाला है, तो मैं बार बार बोल रहा हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी टेलीग्राम का लिंक है, आप डायरेक्ट टेलीग्राम पर जाकर वहाँ पर competition community सर्च करके भी जुड़ सकते हैं। तो इन सब सारी चीज़ों को बहुत ध्यान से आप लोगों को ध्यान रखना होगा, ठीक है। पूरा सत्तर दिन तक प्रोग्राम चलने वाला है, बहुत सिंपल प्रोसेस है अगर आप छोटी छोटी सी चीज़ों को ध्यान में रखोगे तो। अब आ जाते हैं हम अपना main C G P S C mains program discussion community पर आप कैसे अटेम्प्ट करोगे क्वेश्चंस को, उस बात को यहाँ पर ध्यान रखिए। व्यू मोर कीजिएगा, व्यू मोर पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको इस तरह से आपके C G P S C mains के सातों पेपर का ऑप्शन दिखेगा। पेपर नंबर वन है, पेपर नंबर टू है, पेपर नंबर आपका थ्री है, इसके अलावा पेपर नंबर फोर है, paper number five, paper number six, paper number seven, ये सारी चीज़ें यहाँ पर दिया हुआ है। अब जो आपको कलर दिख रहा है रेड में, मतलब इस पेपर के अंदर टॉपिक क्रिएट किया जा चुका है, यानी कि शुरुआत हो चुका है आपके शेड्यूल के हिसाब से। और जैसे जैसे पेपर में टॉपिक्स क्रिएट होते जाएंगे शेड्यूल के हिसाब से ये सारे रेड होते जाएंगे। तो जिस पे रेड है वही आपका पेज खुलेगा, यानी कि इसी में टॉपिक क्रिएट किया जा चुका है। तो जैसे इक्कीस तारीख को प्रश्न पत्र थ्री और प्रश्न पत्र फाइव का टॉपिक क्रिएट किया गया है, तो मैं यहाँ पर प्रश्न पत्र थ्री पर क्लिक कर रहा हूँ। प्रश्न पत्र थ्री के तीन भाग खुल गए। भाग एक में आपका भारत का इतिहास है, भाग दो में आपका संविधान एवं लोक प्रशासन है और भाग तीन में आपका यहाँ पर छत्तीसगढ़ का इतिहास है। तो इसमें भी देखिए जहाँ पर रेड है वो टॉपिक क्रिएट हो चुका है। तो भाग दो संविधान एवं लोक प्रशासन, इस पर मैंने क्लिक किया तो संविधान का निर्माण, विशेषताएं एवं प्रस्तावना ये इक्कीस तारीख को क्रिएट हुआ है। मौलिक अधिकार, कर्तव्य एवं नीति निदेशक तत्व बाईस तारीख को क्रिएट हुआ है। यानी कि दोनों आपका टॉपिक जो है क्रिएट हो चुका है। दोनों में से आप किसी पर भी क्लिक करके वहां पर आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कर सकते हो। एक बात ध्यान में रखना कि अगर आप इक्कीस तारीख आपका छूट गया, आप उसको बाद में अटेम्प्ट करना चाहते हो तो भी आप बिल्कुल कर सकते हो। ये सत्तर दिनों तक सारे पेजेस जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे ये सारे आप लोगों के लिए ओपन रहेगा। अब यहाँ पर मैं पहला टॉपिक पे क्रिएट करता हूँ, संविधान का निर्माण, विशेषताएं एवं प्रस्तावना। इस पर जैसे ही क्लिक मैंने किया तो यहाँ पर देखिए टॉपिक खुल गया, संविधान का निर्माण, विशेषताएं एवं प्रस्तावना। इसके बगल में डेट है इक्कीस दो दो हज़ार बीस, यानी कि यह टॉपिक इक्कीस फरवरी को क्रिएट हुआ है। और ये देखिए रेड कलर से लिखा हुआ है एनालिसिस वीडियो ऑन यूट्यूब चौबीस दो दो हज़ार बीस एट ए एम, यानी कि इस टॉपिक का एनालिसिस आपको चौबीस फरवरी दो हज़ार बीस को मिलेगा, ध्यान रखिएगा।
सुबह आठ बजे निगहत मैम का वो वीडियो होगा। अब इस टॉपिक के अंदर आपको यहाँ पर प्रश्न अभ्यास दिया गया है। ये प्रश्न है, पहला प्रश्न आप देखिए, भारत के संघीय ढांचे का आलोचनात्मक मूल्यांकन करें। एक सौ पच्चीस वर्ड में आपको करना है, दस मार्क्स के क्वेश्चन है और एक सौ पच्चीस वर्ड आपको कैसे एनालिसिस करना है, मैंने शुरू में बताया ना कि आपको आंसर शीट का फॉर्मेट जो है उसको प्रिंट आउट लेकर रखिएगा। और ये देखिए, भारत के संघीय ढांचे का अवलोकन आलोचनात्मक मूल्यांकन करें, एक सौ पच्चीस वर्ड में है। इस पर अट्ठाईस लोगों ने जो है वो अपना आंसर शीट यहाँ सबमिट किया है लिखकर। वो कैसे यहाँ पर सबमिट किए हैं वो चीज़ भी मैं दिखाऊंगा। एक बात यहाँ पर ध्यान रखिएगा, अभी फ़िलहाल आपको यहाँ पर हिंदी में क्वेश्चंस टाइप करके दिए गए हैं, यानी कि प्रिंट है। कुछ दिनों के बाद, तीन चार दिन के बाद आपको बाईलैंग्वेज यहाँ पर क्वेश्चंस प्रिंट करके दिए जाएंगे, ताकि आप दोनों सब्जेक्ट में यहाँ पर बाकी चीज़ें कर सकते हो, यानी कि आंसर राइटिंग लिख सकते हो। ठीक है, आ, अभी आप हिंदी में ही क्वेश्चन पढ़कर इंग्लिश में आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो जैसे ही देखो यहाँ पर बाकी क्वेश्चन भी हैं। स्वतंत्र न्यायपालिका पर टिप्पणी करें, सौ वर्ड आठ मार्क्स का क्वेश्चन। संविधान निर्माण सभा के गठन को समझाइए, साठ वर्ड चार मार्क्स का क्वेश्चन है। प्रस्तावना के कौन से शब्द भारत राज्य की प्रकृति को दर्शाता है, तीस वर्ड में दो मार्क्स के क्वेश्चन है। तो ठीक है, मैं आपको पहला दिखाता हूँ कि यहाँ पर कैसे बच्चों ने अपना आंसर राइटिंग जो है आ, लिखा और हमें पोस्ट किया। तो यहाँ पर आप फर्स्ट पे क्लिक कीजिए, भारत संघीय के आलोचनात्मक मूल्यांकन, और यहाँ पर देखिए किस तरह से लोगों ने अपलोड किया। कैसे अपलोड करना है उस चीज़ को भी मैं आपको सिखाऊंगा, लेकिन सबसे पहले यहाँ पर देखिए कि किस तरह से लोगों ने लिखा है। आशीष सोनी है, इन्होंने पोस्ट किया है इस तरह से, यहाँ पर इनका ये आंसर राइटिंग है। तो आपको डिस्कशन कम्युनिटी पर बेनिफिट आपको क्या मिल रहा है पता है, कि आप यहाँ पर जैसे जैसे लोग जुड़ते जाएंगे, सौ बच्चे जुड़ेंगे, हज़ार बच्चे जुड़ेंगे, इतने बच्चों के बीच में आप अपने आप का मूल्यांकन कर सकते हो, दूसरे लोगों का उत्तर कैसे है वो देख सकते हो। और जब हम वीडियो एनालिसिस करेंगे तो उसमें हम ये भी बताएंगे कि कैसे और किनका उत्तर सबसे बेहतर है और आपके द्वारा लिखा गया उत्तर में कौन कौन सी गलतियां हैं, इस बात को भी उजागर किया जाएगा वीडियो एनालिसिस में। तो आप यहाँ आंसर राइटिंग प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा, सिर्फ वीडियो के भरोसे मत रखिए रहिएगा, क्योंकि अगर सिर्फ आपको यहाँ पर वीडियो दे दिया जाता तो वो आपकी तैयारी अधूरी रहती। क्योंकि मेन बात तो यही होता है ना कि आंसर राइटिंग कैसे लिखा जाए, और आप चाहते हो कि आपके आंसर राइटिंग जो आपने लिखा है उसका मूल्यांकन किया जाए। तो ये बात बहुत ध्यान से सुनिएगा कि यहाँ पर आपको आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करना है। तो देखिए यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने, राहुल वर्मा ने आंसर राइटिंग लिखा है, इन सारी चीज़ों को आप देख सकते हो। इसके अलावा रोशन जांगड़े ने आंसर राइटिंग किया है। तो इन सब सारे इनके लेखन को भी आप यहाँ पर पढ़ सकते हो। अब मैं आपको यहाँ पर यह बताने वाला हूँ कि आपको आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कैसे करना है। ठीक, अब यहाँ पर कमेंट पे क्लिक कीजिएगा।
जैसे ही आप कमेंट पे क्लिक करोगे तो इस तरह से यहाँ पर या तो आप अपना उत्तर डायरेक्ट यहाँ टाइप करके लिख सकते हो, और अगर यहाँ पर टाइप करके आपको नहीं लिखना है और आपने फ़ोटो खींचा है, जो मैंने फॉर्मेट दिया है उस पर लिखा, आपने फ़ोटो खींचा या फिर आप उसने उसका पी डी एफ कन्वर्ट किया, तो यहाँ चूज़ फाइल पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर आपको इसमें अटैच करने का ऑप्शन मिल जाएगा। आपके मोबाइल में फ़ोटो है तो उस फ़ोटो को यहाँ पर अटैच कर दीजिएगा। आपके मोबाइल में आपने पी डी एफ कन्वर्ट करके रखा है तो उसको पी डी एफ कन्वर्ट कर दीजिएगा और बहुत सिंपल तरीके से आप यहाँ पोस्ट करके यहाँ सबमिट कर दीजिएगा। तो सबमिट कर दोगे तो वो सारी चीज़ें आपका यहाँ पर सबमिट हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद ये हो गया इस प्रश्न का जवाब। ये सारी चीज़ें यहाँ पर इन लोगों ने लिखा है, आप लोग यहाँ पर ध्यान से देख सकते हो, अपना आंसर राइटिंग भी, दूसरों का भी आंसर राइटिंग। और अगर जिनके आंसर राइटिंग पे आपको कमेंट करना है, मान लो आपको लगा कि ये बहुत अच्छे लिखे हैं या फिर इन्होंने कुछ गलतियां की हैं जैसा कि आपको पता है, तो आप क्या करना, जैसे ये इनका पोस्ट है, नाम है श्याम पांडे, तो इनके पोस्ट पे ये नीचे कमेंट का ऑप्शन दिख रहा है, आप इनके पोस्ट पर कमेंट भी कर सकते हो और अगर उनको कुछ गलती लगता है तो वो भी आपको कमेंट कर सकते हैं। और इस तरह से कहने का मतलब ये है कि एक दूसरे से जुड़ते जाओगे, दो जुड़ेंगे, तीन जुड़ेंगे, चार जुड़ेंगे, सौ जुड़ेंगे, हज़ार जुड़ेंगे, तो इससे आपकी जो अवलोकन है उत्तर लेखन का वो बेहतर होते जाएगा। तो ये पहला प्रश्न का था। इसके अलावा ठीक आप यहाँ पर सेकंड प्रश्न का भी आ, आप कर सकते हो, जैसे यहाँ पर, तो इसी तरह से आप सेकंड प्रश्न भी यहाँ पर आठ मार्क्स वाला अटेम्प्ट करना है आपको। यहाँ पर सिक्सटीन वर्ड्स में फोर मार्क्स वाले भी इसी तरह से अटेम्प्ट कर सकते हो, थर्टी वर्ड्स वाले सेकंड मार्क्स के भी क्वेश्चन आप इसी तरह से अटेम्प्ट कर सकते हो। ठीक है, तो इस तरह से आपको डिस्कशन कम्युनिटी से जुड़ना है। शुरुआत में आप ध्यान रखिएगा, ऊपर से लॉगिन ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि बिना लॉगिन आप देख तो सकते हो कि किसने क्या लिखा है, लेकिन आप वहाँ पर आंसर राइटिंग प्रैक्टिस नहीं कर पाओगे, यानी कि फाइल सबमिट नहीं कर पाओगे। तो इसीलिए ध्यान रखिएगा, लॉगिन शुरुआत में आप ज़रूर कीजिएगा। उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। इसके अलावा अगर अभी भी किसी प्रकार से कोई समस्या आती है तो यहाँ पर आप ऊपर में देखिए I T help का नंबर दिया हुआ है। इसके अलावा यहाँ पर आपको अदर इंक्वायरीज़ का भी नंबर दिया हुआ है। इन दोनों नंबर पे आप कॉल करके किसी भी प्रकार की समस्या हो तो आप हमसे पूछ सकते हो। तो चलिए आप सभी को यहाँ पर wish you all the best. अच्छे से तैयारी कीजिएगा, अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा और ख़ुद पे कॉन्फिडेंस रखिएगा। पहले से जो आपको शेड्यूल दिया गया है, जैसा मैंने आपको बताया था, उस शेड्यूल पे आप अच्छे से इसका एक बार अवलोकन कर लेना। बाकी सारी चीज़ें किसी भी प्रकार से कोई तकलीफ़ होती है तो आप लोग हमसे बिल्कुल कांटेक्ट कर सकते हो। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you, thank you very much.
C G P S C की संपूर्ण तैयारी के लिए Competition Community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।